नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel rank to MS में और मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ बीएसएनएल से जुड़ी हुई लेटेस्ट अपडेट। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि बीएसएनएल के पेंशन कर्मचारियों, जितने भी पेंशन कर्मी हैं उसके लिए बहुत सारे नियम और कानून बदलने वाले हैं एक जुलाई से। तो अब सबसे बड़ी और सबसे लेटेस्ट अपडेट आ रही है बीएसएनएल पेंशन कर्मियों के लिए कि केंद्रीय मंत्रिमंडल केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मंगलवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में हुई बैठक में सरकारी दूरसंचार कंपनी बीएसएनएल, आपकी अपनी बीएसएनएल के जितने भी सेवानिवृत्त कर्मचारी हैं, चाहे वो बीआरएस एफटीज हो, चाहे वो रेगुलर एम्प्लॉयज़ हो, चाहे उन्होंने खुद से कंपलसरी रिटायरमेंट लिया हो, तो उन सभी के लिए बीआरएस और सीआरएस दोनों के लिए ही अब बीएसएनएल के कर्मचारियों के लिए जिन्होंने पेंशन जिनकी शुरू होनी है और जिनकी शुरू हो चुकी है, उन सभी के पेंशन में संशोधन को मंजूरी दे दी है। और बीएसएनएल के जितने भी सेवानिवृत्त कर्मचारी हैं, अगर अब उनको पेंशन मिलेगी तो उसके मूल मूल वेतन में अब 50 प्रतिशत का महँगाई भत्ता जोड़ दिया जाएगा। यानी कि आप समझ लीजिए कि बीएसएनएल के कर्मचारियों को जितना भी मूल वेतन मिलता था, अब उसमें 50 प्रतिशत का महँगाई भत्ता जोड़ करके आपको मिलेगा। तो ये घोषणा की गई है केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा मंगलवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में, जहां पर दूरसंचार कंपनी भारत की आपकी अपनी सरकारी कंपनी बीएसएनएल के जितने भी सेवानिवृत्त कर्मचारी हैं, सभी के पेंशन में इस संशोधन को मंजूरी दे दी गई थी और जिसके तहत आपको 50 प्रतिशत तक का महँगाई भत्ता जोड़ करके अब मिलेगा।
तो इस तरह से मोदी सरकार के द्वारा आज बहुत ही बड़े फैसले लिए गए हैं बीएसएनएल के लिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पर एक तरफ तो पेंशन कर्मियों के लिए बहुत बड़ी न्यूज़ आई है, साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हो कि 3021 करोड़ रुपए 3021 करोड़ रुपए जारी किए हैं बीएसएनएल के लिए। बीएसएनएल बीआरएस ऑप्टीज को ताकि मिल सके एक्सग्रेशिया का पूरा भुगतान और इनको लगभग और लगभग जो उनका फर्स्ट एक्सग्रेशिया का जो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट था उसका पूरा भुगतान हो जाएगा 3021 करोड़ रुपए से। और आपको बता दें कि लगभग 18-19 परसेंट का भुगतान तो पहले ही किया जा चुका है और बाकी का भुगतान अब 3021 करोड़ रुपए के द्वारा हो जाएगा। और ये पूरा का पूरा पैसा दिया जा रहा है मोदी सरकार के फंड से, यानी कि मोदी सरकार के द्वारा बजट में से शामिल किया गया था इसको, और पहली बार बीएसएनएल को बजट में शामिल किया गया था बीआरएस देने के लिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा और जल्दी से जल्दी बीएसएनएल के कर्मचारियों का भुगतान हो सके और ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉय बीआरएस ले सकें। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि 30 जून 30 जून से पहले पहले बीएसएनएल के जितने भी बीआरएस ऑप्टीज हैं उनका भुगतान हो जाएगा।
वहीं अगर देखें हम तो टोटल 3600 करोड़ रुपए बीएसएनएल और एमटीएनएल दोनों के लिए ये पैसा अलॉट किया गया है। और आपको हम बता दें कि जहां तक बीएसएनएल के लिए 3021 करोड़ रुपए है तो बाकी का 3600 करोड़ में से जो पाँच करोड़ रुपए जो बचेगा उसका भुगतान किया जाएगा एमटीएनएल के एम्प्लॉयज़ को एक्सग्रेशिया देने के लिए। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो बीएसएनएल के और एमटीएनएल के दोनों के सीएमडी पी के पुरवार जी के द्वारा ये घोषणा की गई कि किस तरह से बजट का डिस्ट्रीब्यूशन होगा एक्सग्रेशिया देने में। तो इस तरह से न केवल बीएसएनएल के लिए बल्कि एमटीएनएल के एम्प्लॉयज़ के लिए भी इस समय एक्सग्रेशिया की घोषणा हो चुकी है कि कितना पैसा मिलेगा एमटीएनएल के एम्प्लॉयज़ को एक्सग्रेशिया के रूप में। तो दोस्तों आपको बता दें कि 22.5 percent of gross amount of ex gratia का जो सैंक्शन हुआ है उसका, उसको उनतीस छः दो हज़ार बीस यानी कि जो अब सोमवार आ रहा है बी आर एस ऑप्टीज को वो सर्किल्स में चला जाएगा वो पैसा और ई आर पी के थ्रू उसकी कंप्लीट प्रोसेसिंग होगी और उसके बाद 27 जून सैटरडे यानी कल की तारीख में ये सभी सर्किल्स में पहुंच जाएगा, पॉजिटिवली प्रोसेस हो जाएगा और आपका फंड 30 तारीख तक आपका अकाउंट में आ जाएगा। यानी कि 30 तारीख तक सभी बी आर एस ऑप्टीज के अकाउंट में पैसे पहुंच जाएंगे। तो ये बहुत ही बड़ी न्यूज़ है, ये कंफर्म किया गया है, है किसके द्वारा, यूनियंस की वेबसाइट्स के द्वारा, जहां पर ये कंप्लीट जानकारी दी गई है कि मोदी सरकार के द्वारा ये जो बजट में शामिल किया गया पैसा था बी आर एस ऑप्टीज के लिए और बी आर एस और एक्सग्रेशिया के लिए, तो वो एक्सग्रेशिया का फर्स्ट इंस्टॉलमेंट का भुगतान अभी हो चुका है। तो थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम ग्रुप पर और सब्सक्राइब करें आपके अपने यूट्यूब चैनल RANK2MS को। धन्यवाद।